आपके लाजवाब फर्स क्लास तो दोस्तों हमारे CA Foundation की प्रिपरेशन के लिए attempt को अच्छे तरीके से cover करने के लिए हम आज से अपना जो session है अपने next attempt के लिए start कर रहे हैं और आज हम शुरू करेंगे अपना slayvus का पहला chapter that is what nature and significance of business economics जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा slayvus दो पार्ट में divide है as you know एक हमारा है business economics और एक हमारा business and commercial knowledge यह मैं obviously जो आपका current slayvus है उसके इसाब से बता रहा हूँ नए draft के इसाब से अभी slayvus आना बाकी है तो 60% का slayvus जो हमारा business economics को लेकर है उसमें सबसे पहला chapter हमारा इसी बात पर focus कर रहा है कि business economics होता क्या है अगर मैं schooling की बात करूँ तो वहाँ पर हमने micro economics macro economics अलग-अलग branches economics की जो है उनको cover किया था लेकिन अब यह नया word basically business economics का क्या है इसका क्या concept रहता है और यह बाकी चीजों से किस तरीके से difference and plus obviously इसके अंदर हम क्या-क्या slayvus cover करने वाले हैं तो यह शुरुआत हमारी दोस्तों पहले chapter से होगी पहले हम समझेंगे कि business economics हाला कि word से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि इस word का मतलब क्या है बट yes obviously पहले पूरा detail में जानेंगे कि इस word का क्या meaning है और इसके अंदर क्या-क्या scope cover होता है तो चले शुरू करते हैं अपना topic business economics तो दोस्तों जब मैं first topic की बात करता हूँ business economics की बात करता हूँ तो जो chapter का नाम है मेरे CA foundation के साब से हम इसको देख रहे हैं क्या है nature and significance of business economics इसका मतलब पहला chapter हमारा पूरा का पूरा इन दो words पर या इस एक concept जो भी आप कहना चाहें उस पर focus कर रहा है ये क्या है business economics सर दो वड़ आ गए हैं अपे एक business आ गया economics आ गया हमने schooling में अगर हम commerce की stream की तरफ से आए हैं तो इस दोनों वड़ हमने अलग-अलग subject के रूप में पढ़े हैं business studies पढ़ा है और एक आपका economics micro and macro के पढ़ा है अगर आपने नहीं बढ़ा है 11-12 में आपके पास economics नहीं थी या आप दूसरी streams हैं तो भी कोई problem वाली बात नहीं मैं zero से start करूँगा but the thing is कि यहाँ पर जो concept हमें समझाने की कोशिश करी जा रही है जो concept हमें explain किया जा रहा है वो दो words से मिलकर बना है तो obviously अगर हम इन दोनो words का meaning properly समझ जाएं कि business क्या है और economics क्या है तो obviously हम यह समझ जाएंगे कि इन दो अलग-अलग concepts को एक साथ integrate करा गया है दोनों को एक साथ जोडा गया है और तब economics को एक नया रूप दिया गया है तो पहले हम समझेंगे economics क्या है फिर हम समझ लेंगे business क्या है और उसके बाद इन दोनो words का क्या concept निकल कर आता है हमारे syllabus में या किसी specific nation या business में तब ये concept हमें clear होगा अब आगे अगर दोस्तों देखें जैसे की 11th class में 12th class में जिसमें भी आपने micro economics बढ़ी वहाँ पर इस example का कबा खुबी इस्तेमाल करता हूँ मैं वह ये example लेके चलूँगा ठीक है बिल्कुल basic simple example से हम समझेंगे economics क्या है दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे picture देख पा रहे हैं यह हमारे किसान भाई है किसान भाई अपनी ट्रेक्टर तो नहीं है इनके पास अपने बैलो के साथ अपनी मशीनरी के साथ जो इनके पास है अपने खेत पे काम कर रहे हैं तो अगर मैं एक farmer की बात करूँ तो farmer के पास जो जमीन है जो agriculture land है और obviously उसके बाकी जो equipments है वो उसके resource होते है एक farmer का जो main resource है वो क्या है सर वो उसकी agriculture land होती है अब उस agriculture land पर वो तरह तरह की अपनी जो crops है vegetables है जो भी वो produce करना चाहता है वो कर सकता है उसमें हम wheat का production, rice का production, vegetable का, pulses का, maize का ना जाने कितने तरह की crops जो है वो produce कर सकते है और वो अपनी requirement के साब से उसको produce करना चाहता है तो इस example के साब से, इस concept के साब से मेरे सामने दो चीज़े निकल कर आई कि एक तो यहाँ पर हमारा जो farmer भाई है उसके पास available है उसकी एक agriculture land और इस पर वो कई प्रकार की बहुत सारी crops जो है उनको produce कर सकता है जैसे की for example अगर मैं लूँ जिसे rice हो गया, या wheat हो गया, या sugar can हो गया, या फिर आप pulses का example ले सकते हैं, या फिर आप मेस का example ले सकते हैं, vegetables वगएरा, जितरे बहुत सारी चीज़े, उन सब का example यहाँ पर लिया जा सकता है, okay? the thing is, the thing is, जो दोस्तो agriculture land है, उसको हम example, example कह रहा हो, sorry, उसको हम नाम देते हैं, resources का, उसे हम क्या नाम देंगे, resources का, कि ये मेरे farmer भाई की resources है, जिससे वो production कर सकता है, अपनी requirements को पूरा कर सकता है, दूसरी तरफ जब मैं अगर देखूं, rice है, wheat है, sugar can है, pulses है, maize है, बहुत सा farmer भाई की wants, क्या है, ये wants है, जो वो produce करना चाहता है, produce कर रहा है, मैंने ये नहीं कहा, produce करना चाहता है, ये resources है, ये उसका चाहना है, और दोस्तों, यहाँ पर एक straight forward, simple सा analysis, आप लोग खुद, बिना बताए, बड़ी आसानी से कर सकते हैं, क्या, कि sir, ये आपने resources लिखे, ये इतनी सारी आपने wants लिख दी, तो obviously हमारे सामने ये वाली situation है, कि जो wants है, वो resources से बहुत जादा है, clear, भाई माल लीजे, माल लीजे, यहाँ पर ये 2 hectare का, ठीक है, ये 2 hectare का agriculture land है इसके पास, okay, अब ये भाई, 2 hectare is like something 10,000 square yard के असपास आता है, ठीक है, वैसे तो बहुत बड़ी जगे हो जाती है, बड़ एक farmer के नजरी से देखें तो एक normal, एक normal field है, ना बहुत जादा है, ना बहुत कम है, okay, अब लेकिन आप इसमें से rice भी लिख दिया, wheat भी लिख दिया, sugar can, pulses, maize, vegetable, पता नहीं, क्या-क्या बोले जा रहे हो आप, अब इतनी सारी चीजे, व resources है, वो limited होते हैं, वो क्या होते हैं, वो limited होते हैं, और जो wants है, वो हमारी unlimited होती है, हम farmer के साथ साथ, अभी और बहुत सारे examples इसमें सीखेंगे, ओके, और बहुत सा examples मैं आपके लेके चलूँगा, national level पर भी, और एक smaller concept में भी, ठीक है, अभी फिलाले इसको समझते हैं, सर अभी यह problem यहाँ पर हो चुकी है, यहाँ पर कुछ दिक्कतें start हो चुकी है, wants हमारी बहुत जादा है, resources हमारे कम है, सारी की सारी wants, सारी की सारी crop produce नहीं हो सकती, क्योंकि जो यह situation है, आपने जो लिखी, हमने जो समझी के wants है unlimited, resources है limited, इसको हम scarcity कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, scarcity कहते हैं, scarcity का हिंदी में मतलब है कमी, दुरलपता, ठीक है, दुरलपता, कमी, scarcity, किसी इसकी, resources की भाई, तुम्हारे wants बहुत सारे थे, तुम्हारे तुम्हारी wants का जो परिंदा है, वो आसमान पे आसमान छूता जा रहा है, उपर जा रहा है, लेकिन, अरे भाई, उन crop को produce करने के लिए, resources आपके पास बहुत कम है, so that situation is scarcity, अच्छा सर, okay, resources कम है, wants बहुत जादा है, सर सारी की सारी, जो wants हैं, वो पूरी नहीं हो पाएंगी तो अब पूरी नहीं हो पाएंगी, सारी की सारी wants तो, खेती ना करें, काम छोड़ें, नहीं, काम तो करना है, कुछ ना कुछ तो produce करना है, अब ये कुछ ना कुछ क्या produce करें, सोचने बैठे, अरे यार राइस produce करें, क्या, राइस produce करें, राइस पिछले साली तो produce करें थ लेकिन पिछली बार देखने में आया था कि वीट का दाम मार्केट में कुछ जादा बहतर नहीं मिला जादा अच्छा नहीं मिला यार इस बार भी धोका नहीं हो जाए हमारे साथ हम प्रडुकशन करें मार्केट में ना बिके। शुगर केन? हाँ शुगर केन कर सकते हैं, गौर् motives payment दे देती हैं, लेकिन सारा खरीद लेगी कि Arena smack बहुत सारे questions, बहुत सारे Nouses आपके दिमाग में, बहुत सारे analysis आप ही farmer भाई हो तो ये सारे analysis आपके दिमाग में चलने लग जाते हैं राइस पिछले साल किया था, overproduced है, wheat का market में अच्छा दाम ना मिलने के chances है, शुगर करेंगे, पतानी government सारा खरीदेगी नहीं खरीदेगी, कुछ ना कुछ complications, कुछ ना कुछ pros, कुछ ना कुछ cons जो है, वो चल रहे हैं, दोस्तो इस problem को, इस situation को, यह जो दिमाग में खेचड economic problem, इसे हम क्या कहते हैं दोस्तो, economic problem कहते हैं, याद रखेगा, economics अभी नहीं आई है, अब economic problem है, resources कम थे, wants ज़्यादा थी, इसलिए scarcity, rise हो गई, resources कम हो गई, अब किसका production करें, यह हमारे सामने problem आ गई है, that is what, economic problem, अब problem है, तो क्या solution ना ढूंडें, क्या हाथ पे हाथ धरे बैठे रहें, ऐसी काम चलने दे, obviously नहीं, obviously नहीं, ऐसा हम नहीं होने देंगे, हम इसका solution ढूंडेंगे, हम अपना analysis आगे ले जाएंगे, कि भई यार यह मेरा agriculture land था, sugar can, चलो, इतने में, सारे में, सारे के सारे में, मैं sugar can produce नहीं कर रहा, वोके sugar can सारे में produce कर दूंगा, त पढ़ा है, ओके, rice मेरे पास पहले से थे, example के साब से, चलो, इसका production नहीं करते, यार थोड़ा सा wheat produce कर लेंगे, इतने में, इतने में थोड़ा सा wheat produce कर लेंगे, अपने खुद के खाने के लिए काम आ जाएगा, pulses, और हाँ, पिछले साल pulses हम produce नहीं करी थी, हम इस बार जो pulses ह इतने area में अपना pulses produce करेंगे, तो आपने क्या करा, आपने दोस्तों या इस farmer भाई ने क्या करा, थोड़ा सा analyze करा, थोड़ा situations को समझा, और एक नतीजे तक पहुँचे, कि इतने में sugar can, इतने में wheat, इतने में pulses, वगेरा वगेरा, right, okay, इस चीज़ को दोस्तों कहा जाता है, इकनॉमिक्स, इस चीज़ को ही हम क्या कहते हैं, इकनॉमिक्स कहते हैं, जब भी हम हालातों को, जब भी हम situation को, जब भी हम available resources को properly analyze करके, समझ के, दिमाग को center में रखके, ठंडा करके, नियंतर में रखके, decisions लेते हैं, policies बनाते हैं, formulation of strategies, formulation of policies, decide करते हैं, उस चीज़ को बोला जाता है, economics, ये कोई नया शब्द नहीं है, आपने अगर 11-12 में economics पढ़ी है, पढ़ने से पहले ही आप economics करते आए हो बचपन से, from the very first day of your studies, आप economics करते आए हो, clear, कैसे सर, economics कैसे करते हैं, अरे, जब exam आते हैं, और मालनीजे हमारी तयारी 100% नहीं है, क लाइन देना है, या इस subject में मुझे ज़्यादा स्कोर करना है, तो उसमें एक घंटा, दो घंटा में डिली ज़्यादा दूँगा, करते थे के नहीं करते थे, definitely करते थे, यही तो economics होती है, घर से pocket money मिलता है, तो pocket money मिला, वो resource है, आपको जो pocket money मिला है, पैरेंट से पैसे मि मार्केट जाके, इतने का मैं कुछ अपने लिए ड्रेस खरीदूँगा, इतने के लिए मैं अपनी कुछ books खरीदूँगा, books पता नहीं खरीदी नहीं खरीदी, ठीक है, books खरीदूँगा, या इतना पैसा मैं सेव कर लो, करते हो न, that is economics, economics है, क्यों आपको मालूम है, कि जो रिसोर्स आपके सामने है, जो रिसोर्स आपके सामने अविलेबल है, वो कम है, वो आपकी सारे रिक्वार्मेंट को पूरा नहीं कर पाएगा, एक्जाम के लिए कितना भी टाइम मिले, वो हमेशा कम ही रहता है, आखरी में आके, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स होई जाती और वो हर कोई कैसे ना कैसे, किसी ना किसी तरीके से अपनी लाइफ में जरूर करता है, तो यह सिंपल सा मीनिंग होता है, एकनोमिक्स का डेफिनेशन अब भी प्रॉपरली समझेंगे, बट वोट इस एकनोमिक्स, रिसोर्स को, रिसोर्स को मोस्ट एफिशेंट वे में रिसोर्स करना, अपने मैक्सिमम वांट्स को सैटिस्वाई करने के लिए, यह सिंपल सा चार्ट हमारे सामने आगिया, वाट इस एकनोमिक्स, यह हमने पढ़ा, वांट्स आर ग्रेटर देन रिसोर्स, सर वांट्स जो है, रिसोर्स से ज़्यादा है, इस सिचुवेशन को, क इस एकनोमिक प्रॉबलम, क्या प्रड्यूस करें, क्या ना करें, हैरे तौबा समस्या, लेकिन समस्या है तो उसका समाधान भी होगा, प्रॉबलम है तो उसका सॉलूशन भी होगा, इकनोमिक्स को सॉल्व करती है कौन, इकनोमिक्स, इकनोमिक्स प्रॉबलम को सॉल्व करत बोला तो nation macro economics दोनों पर लागू होगा Use limited resources Resources limited थे ना To satisfy infinite wants Maximum wants जितनी हम satisfy कर सके जो unlimited है सारी तो नहीं होगी बड़ जितनी हो सकती है Got the point? यह simple सा point हमारे सामने निकल कर आया हाँ दोस्तो एक चीज और है यहाँ पर analysis के लिए हम समझ सकते हैं सर आपने जो बोला आपने बोला कि सर जो हमारे resources है वो limited है Limited R है ठीक है? और जो हमारे resources माफ कीजेगा जो wants है वो unlimited है और unlimited wants सारी पूरी नहीं हो सकती हम यह process चलाते हैं economics करते हैं और maximum wants को satisfy करने की कोशिश करते हैं ठीक है? बिल्कुल सही है सर एक question है एक question हमारे मन में है कोशिश क्या है? कि सर अगर resources अगर resources unlimited हो जाएं तो अगर resources unlimited हो जाएं तो तो क्या आपकी wants सारी की सारी satisfy हो जाएंगी यह question अक्सर आता है तो दोखो यह जो situation हमें यह बहुत ही जादा hypothetical है कि resources का unlimited हो जाना ये तो possible नहीं है लेकिन अगर फिर भी मैं आपकी इस बात को yes बो दो कि चलो resources आपके unlimited हो जाएं तब भी दोस्तो scarcity रहेगी क्योंकि wants भी उसके हिसाब से और जादा बढ़ने लग जाएंगी अगर ऐसा हो कि resources अगर unlimited हो जाएं और scarcity arise ना हो तो दोस्तों जो बहुत rich class है जो millionaires हैं, billionaires है उनकी तो कोई want ही नहीं रहेगी लेकिन फिर भी अगर हम देखें आज भी आज भी उनकी कुछ ना कुछ want रहती है भाई देखो एक person बहुत गरीब आतमी वो पैदल office जाता है उसकी पहली want क्या होगी कि चल यार, cycle तो हो अपने पास चलो cycle आगई, cycle के बाद scooter तो हो अपने पास, चलो scooter आगया scooter के बाद, गाड़ी हो ना अपने पास गाड़ी के बाद, लगजरी का लगजरी के बाद, उसके बाद तो भी या फिर अपना helicopter, private jet, पता नहीं क्या क्या आ गया, the thing is जो requirement है, जो need है, वो कभी खतम नहीं हो सकती, तो इसलिए अगर resources हमारे unlimited भी हो जाए हाला कि इसकी hypothesis इसकी situation है, बहुत hypothetical है possible नहीं है, बट फिर भी अगर ऐसा हो, तो wants हमारी सारी की सारी satisfied नहीं हो सकती scarcity तब भी बनी रहेगी, ठीक है आगे बढ़ते हैं, ऐसे ही बड़ा प्यारा सा example, हमारे CA के module में ही दिया हुआ, तो मैंने वहीं से आपका example जो है, आपको explain करने की कोशिश करी, एक और example, देखो एक example हमने farmer का समझ लिया आपके exam का देख लिया, ये एक और example देख लेते हैं, ठीक है, अगर हम बात करें starting economics के बारे में बताया है, कि जन्म कहां से हुआ, तो आपने एक्सर ये सुना होगा, कि जो father of economics है वो कहा जाता है, Adam Smith को ठीक है, Adam Smith को सबसे पहली जो major book है, वो इन्हों तो उसमें Alfred Marshall का नाम दिया जाता है, ठीक है, तो ये दो basically major economics रहे, Adam Smith father of economics हो गए, ठीक है, clear और अगर मैं Alfred Marshall की बात करूँ, तो modern economics की हो गए, इनकी कई सारी अप्रोच अभी अपने syllabus में भी हम पढ़ेंगे, Alfred Marshall की, खेर हम आगे बढ़ते अब दिखो, आपको economics का meaning समझाने के लिए, बड़ा प्यारा सा example यहां पर दिया, बड़ा सिंपल सा, और ये आपके साथ होता है 100% definitely हुआ होगा आपका बड़े आया, और आपको मम्मी से 1000 रुपे मिले, birthday के तोफ़े के हिसाब से, कि याज आपका बड़े, कुछ बंता है 1000 रुपे, तो उम्मीद तो यह रहती हजार से अब देखो, होई ना, parents कुछ भी पैसा दे, 1000 दे, 2000 दे, हमें लगता थोड़ा और मिल जाए, और resources हमेशा unlimited ही रहते हैं, सरी माफ कीजएगा, limited ही रहते हैं क्योंकि हमारी जो requirement जो need है वो unlimited रहेंगी अब जैसी 1000 रुपे आपके पास आए और दिमाग हम एक दम से तितलिया उड़ने लग गई, ठीक है क्या करा जाए, क्या करा जाए, दिमाग जो है, computer की तेजी से दोड़ने लगा तो अलग-अलग option आ गए कि यार option one है, कि मैं जो है CDC बात है, अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर दूँगा, दोस्तों को पार्टी दूँगा वो मुझे देते हैं, मैं भी उनको दूँगा option two आया, कि मैं अपने लिए कोई ड्रेस खरीद लूँगा ठीक, अपने ओपर खर्च करने की बात भी फिर उसके अप कहा कि चलो मैं जो है हजार उपे से मैं मूवी देखने जाऊंगा, अपनी पसंद की कुछ खाऊंगा प्योंगा, अब पता नहीं है, मतलब अकेले मूवी देखने जाऊंगे किसी के साथ वो देखो, वो आप जानो, बट दे तिंग इस कि ये एक और अपने इंजॉयमेंट का, सेल्फ इंजॉयमेंट का एक उप्शन आ गया, उप्शन फोर आ गया, पता नहीं है, आप ऐसा करो ना करो करो तो बहुत अच्छी बात है, you can buy a book and save the rest money, कि अपने पढ़ने के लिए कुछ books खरीदी, और कुछ money save कर लिया, कि भी आगे जरुत पड़ेगी, अब वोई वाली बात, सर, सर, हजार रुपे में मैं दोस्तों को party भी दे दूँ, अपने लिए कुछ कपड़े भी खरीद लूँ, मैं मुवी रेस्टोंट भी होके आ जाओं, मैं अपने लिए book भी खरीद लूँ, हजार रुपे में तो ना हो पाएगा, भी या कता ही ना हो पाएगा, बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि resources want से कम है, resources want से कम है, मतलब कमी है, कमी है कि इसकी, पैसे की, पैसा मतलब resource, तो scarcity होगे resources की, अब क्या करें, क्या करें, ये समस्या आ गई, economic problem आ गई, economic problem आ गई, तो ऐसे तो हार ना मानेंग, हम CE कर रहे हैं, foundation level पे, आगे पताने, हमने इतने लंबी जर्नी हमें cover करनी है, और उसके बाद तो भीया, company को संभालना, तो ऐसे इतनी छोटी problem तो हम ना जाने देंगे, हम analyze करेंगे, हम देखेंगे किस से मुझे सबसे आदा फायदा है, किस में मुझे सबसे आदा satisfaction मिलेगा, दोस्तों को party दूँ, या book खरीदू, या movie देखने जाऊं, analyze करोगे, चलो मैं आपकी जगे होता तो क्या करता, आप अपना option बताओ, आप क्या करते, आप क्या करते, आप दोस्तों को party देते, आप dress खरीदते, चलो बताओ ज़रा फटा फटा फटा, अभी comment box में, कि सर हमारा ये option है, जल्दी बताओ, कौन सा option आपका बढ़िया, option one, option two, party करेंगे, movie देखेंगे, dress खरीदेंगे, save करेंगे, फिर मैं अपने वाला best बताता हूँ, फिर मैं अपने वाला best बताता हूँ, आपके कौन सा सबसे, इसमें अच्छा रहेगा, ठीक है, आपने लिख दिया अपना, आपने लिख दिया, अब देखो, कायदे से, अनुभव के अनुसार में आपको बता रहा हूँ, देखो, option two, और option three, तो कतई, मतलब side कर दो, side कर दो, option two, option three, कुछ अब फायदा नहीं, movie, showvy, रेस्टरंड में खाना वाना, सब बेकार, फालतों की बाते, मनीक बेकार, अड्रेस खरीदा है, है तो तुम्हारे पाइटने सारे कपड़े, बढ़ी कुछ बढ़ी हाँ, कोई जरूत नहीं है, option one, option four, भाइट सर दोस्त है, देखो, बुक्स पढ़नी बहुत जरूरी है, बुक्स जो है, हमारी लाइफ का सबसे अच्छा दोस्त है, आपको बुक्स पढ़ने की हैबिट, डालनी चाहिए दोस्तों, बिल्कुल डालनी चाहिए, ठीक है, आप फाउंडेशन लेवल पे है, आप अक्सर, आप चाहिएगा तो मुझसे पूछेगा, मेरे नमबर पे मैं बताऊँगा आपको, कौन-कौन से बुक्स से आप पढ़ना स्टार्ट करें, सेल्फ डवलप्मेंट के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, स्पेशलिस लेवल पे, जब आप एक प्रोफेशनल बनने की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो मैं आपको डेफिनिटली आपको रिकमेंट करूँगा, तो सर, आप्शन वन भी बढ़िया लग रहा है, सर, आप्शन फॉर भी बढ़िया लग रहा है, कौन सा करें, तो मेरा ये कहना है, थोड़ा कॉंप्रॉमाइस कर लेते हैं, सर, थोड़ा कॉंप्रॉमाइस कर लेते हैं, कि कुछ मतलब साप भी मर जाए और लाठी भी ना तूटे, कुछ ऐसी कहानी बताओ, चलो ठीक है, ये कोई कसम थोड़ी ना खा रखी है, कि मतलब इन में से एक ही चीच पूरी करनी है, लेट्स डू दाइट, सर, हजार रुपे हैं मेरे पास, ठीक है, हजार रुपे, दोसो रुपे की मैं भुक लेके आजाँगा, दोसो रुपे में बहुत बढ़िया भुका जाती है, पढ़ने की, कौन सी बताऊँगा आपको जब पूछेंगे आप, ठीक है, बहुत बढ़िया भुका जाती है, दोसो रुपे में, सर, आट सो रुपे में दोस्तों को ट्रीट दे देंगे ना, थोड़ा एक डिश कम कर लेंगे ना, थोड़ा मतलब कम हलके वाले रेस्टरेंट पे ले जाएंगे ना, हलके वाले जो वेंडर होंगे वहां पे ले जाएंगे ना, तो देखो, यह क्या हुआ एकनॉमिक्स हुआ, यह क्या हुआ एकनॉमिक्स, सर, option two, three मजा नहीं आया, चलो छोड़ो, side करो, one और four अच्छे थे, दोनों जरूरी है, दोस्त भी जरूरी है, अपना self development भी जरूरी है, resources को आपने अच्छे तरीके से divide करा, 200-300 की किताब खरीद ली, बाकी से दोस्तों को party भी दे देंगे, best utilization आपने करा, that is what, economics, इसे क्या ब nation, nation, अब आप national level पर बात कर रहे हो, अब आप national level पर बात कर रहे हो, कि अपने वो square, productive resources को अलग-अलग तरीके से कैसे इस्तमाल करता है, जब हम nation की बात करते हैं, तो nation में दो चीज़े आ जाती है, एक public sector आ जाता है, एक private sector आ जाता है, public sector की बात करें, तो उसमें government आ गई, government अपना budget निकालती है, fiscal policy के अधार से, यह resources यहां लगेंगे, इतनी donation, नई factories, नई job, that is what, nation की planning, nation की economics, private sector को कौन कौन से right दिये गए हैं, वो कौन सा plant लगाएंगे, क्या production करेंगे, क्या उनके target होंगे, that is what, all economics, अपने resources का कैसा इस्तमाल कर रहा है, the process by which the productive capacity of these resources is increased, the word is increased, आप समझ गए होंगे, it is deal with, this thing is dealing with technology, it is deals with technology, आप अपने काम करने की technique को कैसे enhance करते हैं, अरे अपनी बात करो यार, छोड़ो, आप अपनी बात करो, आप छोड़ो, यह सब बहुत बड़ा, यह वाला point क्या, आप अपनी life में नहीं लगाते हैं, second वाल process of productive, सर हमारा तो कोई business नहीं है, हमारी productive capacity कैसी, अरे भाई, तुम पढ़ रहे हो, तुम पढ़ रहे हो, तुम पढ़ रहे हो, तुम पढ़ रहे हो, तुम कितना score कर रहे हो, हाँ सर बात तो सही है, हमारी company's time पढ़ने की, हमें पढ़ना है, हमारा यह major target है, पहले 10 में foundation निक नहीं है, यह confidence है, हमारा होना चाहिए, इसके लिए अब क्या process अपना रहे हो, अपनाते हैं सर, हम अपनाते हो, अब फांडेशन कर रहे हैं नहां जी सर, time divide कर लिया हमने, हमने time divide कर लिया है, हम खाली यह नहीं के हमने किताब पढ़ लिए, कोई भी, नहीं के खाली module पढ़ करेंगे, हम revision practice series करेंगे, यह सब क्या है, यह सब आपका दोस्तो productive capacity बढ़ाने का process है, बई एक पढ़ाई तो वो भी है कि किताब ले ली पढ़ लिया चलो exam देने चलते हैं, है ना, लेकिन एक तरीका वो भी है कि time table के हिसाब से आपने पढ़ा, MTP solve करे, revision practice करी, करी कि नहीं that is also a what, आपने summary notes बनाए है, अपने सबसे important, तो यह क्या है, यह एक technique है, एक technology है, तो resources कम हैं, हम जानते हैं, लेकिन उसका अच्छे तरीके से इस्तमाल करना, ताकि जादा से जादा wants, मैंने बोला तना efficient word, वो यह ही है, कि सबसे अच्छे तरीके से इस्तमाल करना, okay, now, the factors which have led to sharp fluctuation in the rate of utilization of resources, मतलब, sharp fluctuation, सर, इसका क्या मतलब हो सकता, sharp fluctuation, देखो, यह चीज़े आप धीर-धीर समझोगे, अभी हम बहुत सारे example है, business environment करके एक chapter पढ़ेंगे, हम एक chapter पढ़ेंगे अपने syllabus में, business cycle, ठीक है, तो economic decision, business के decisions, ऐसे ही नहीं लिये जाते, इसमें बहुत सारी चीज़ें समझनी पढ़ती हैं, कब government tax policy बदल दे, कब पूरी country में, मतलब पूरी country कर रहा है, पूरे world में recession का दोर आ जाए, ठीक है, कब petrol की supply, crude oil की supply कम हो जाए, बढ़ जाए, war जैसे Ukraine, Russia, war हम देख रहे हैं, है ना, so thing is, बहुत सारे नाजुक मोड होते हैं, आपने, मैं अगर नहीं पढ़ा, मैं तो अगर कोई बात नहीं, आगे उसको हम discussion करेंगे, जब हम दोस्तो, business studies में, 12th class की बात कर रहा हूँ, ठीक है, आप controlling chapter पढ़ते हैं, तो controlling chapter में, CPM technique के तहत हमने एक word पढ़ा था, key factor, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था, ठीक है, पढ़ा था कि नही नाजुक पॉइंट, जिसका हमें बहुत ध्यान रखना पढ़ता है, जिस पर compromise नहीं बनता किसी भी तरीके का, वो key factor होता है, जिसे मान लीजे, आपकी एक बेकरी की दुकान है, तो आपका key factor होगा, कि आपके पास आटे या मैदा, जिससे भी केक वगरा, बिस्कुट वग होती है, that is key factor, उन पर अपनी नजर बनाए रखना भी economics का part होता है, जोगि अगर key factor के साथ छेडखानी हो गई, तो गड़बड हो जाएगी, आपके syllabus में चार subject, economics हम पढ़ रहे हैं, economics के syllabus के साब से मैं आपको बताता हूँ, अरे यार, production chapter और market chapter, compromise नहीं हो सकते, compromise नहीं हो सक सकते, बोच चेप्टर साथ key factor, clear, law पढ़ रहे हैं आप, law पढ़ रहे हैं, पहला चेप्टर, consideration, quasi contract, अरे ये तो बहुत important है, ये compromise नहीं हो सकते, ठीक है, पढ़ते हैं न हम सीधी सी बात है, ये क्या है, that is what key factor, इसे key factor का नाम दिया जाएगा, accounts पढ़ते हैं, अरे वा, क्या government वाला चेप्टर, वहाँ तो joint venture वाला चेप्टर, मतलब बने को slay बस exactly नहीं पता है, बट obviously दो चेप्टर होंगे, compromise नहीं बनता, key factor, तो economics इन चीजों के साथ भी deal करती है, तो बहुत बड़ा point है, बहुत बड़ा factor है, जो basically deal करा जाता है, okay, now, आईए उस शब्द पर चले जो हमें कहता है, जो हमें बताता है क्या, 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 बिजनस economics क्या है, उस से पहले कि example मैं लूँगा, यही example आपके module में दिया गया है, हम उसको analyze करेंगे, okay, तो अभी तक आप जो है, थोड़ा छोटे level पे खेल रहे थे, अपनी पढ़ाई, अपनी बड़े party अपने pocket money की management, तो आओ चलो बड़े बनो अब, ठीक है, अब हम एक business को analyze कर रहे है, ठीक है, pen pencil side रख देंगे, और example को समझेंगे, it will help you to develop some professional skills, जैसे, देखो, example हमें दिया हुआ है, के company है, उस company में आप काम करते हैं, आपके साथ और बहुत सारे managers आके बैठ हुए, meeting चलने वाली है, company के CEO या director आए, उन्होंने बोला, कि हमारी company आज से plan कर रही है, कि हम soft drink बनाए, soft drink की industries में enter कर रहे है, पेपसी है, Coca-Cola है, और बहुत सारी companies है, ये beverages में, non-alcoholic beverages में, अपना नाम कमा रही है, ये market बड़ा बढ़िया है, चलो हमें भी enter हो जाना चाहिए, ये target लेके चलती है, अब ठीक है, ठीक है, अब meeting शुरू हुई, director साब आए, कि अब बताओ क्या करें, तो आख बंद करके, आख बंद करके, आप सीधा सीधा ये बोल दोगे क्या, अरे हाँ सर बड़ा बड़ी है, विजनस है, चलो शुरू करो, हैं, अरे सर एकदम profitable, शुरू करना च इंपरेस करने की ज़रत, नहीं है, वहां पर आपको company को चलाना है, जो company के फायदे की बात होगी, आपको वो करनी है, और company के फायदे की बात, ऐसी किसी की हाँ मिला करना ही होगी, चाहे वो company की बात हो, या अपना business हो, कुछ भी हो, हाँ मिला के नहीं होता, proper analysis चाहिए, तो इसके बारे में सोचना चाहिए, लेकिन ये decision बनाने से पहले कि हम enter करें या ना करें, हमें दो level पर सोचना बहुत जरूरी है, सर, micro level पर सोचना बहुत जरूरी है, और macro level पर सोचना बहुत जरूरी है, आप meeting में खड़े हुए, आपने बोला कि I am ही थोड़ी, भाई साब, I am ह अपने industry के अंदर देखो, अपने firm के अंदर देखो, अपनी company के अंदर देखो, अच्छा क्या देखो, बताओ तो सही, सर, एक बार तो पहले तो machinery की बात करो, कि machinery कहां से आएगी, machinery हम कहां से लेकर आने वाले हैं, ओके, अच्छा, ये analysis, हमारे पास पैसे हैं इतने, हमारे fund available है इतना, अच्छा, ठीक है, सर, employees, या labor, जो हमारे current employees है, जो हमारे current labor हैं, वो इसमें engage नहीं है, वो इसमें involved नहीं है, नया labor force हमें चाहिए होगा, नये employees हमें चाहिए होगा, अच्छा, अरे ये तो थोड़ा खर्चे वाले बात हो रही है, तो खर्चा, soft drink में जाना खर् ही दोगे, supplier कौन होंगे, raw material, coldering बनेगी तो काच की bottles भी आएंगी, plastic bottles भी आएंगी, वो आपका जो carbonated, आपका substance होता है, वो भी आपको उसका formula बनाना होगा, different chemical supplier पकड़ना होगा, साथ ही, अरे आपके जो competitors है, buyers तो अभी आएंगे, buyers का मूर तो पता चलेगा बाद में, main द हैं, सामान कहां से खरीद रहे हैं, supplier, आप सामान कहां से खरीदोगे, अरे हम भी खरीद लेंगे उनसे, अरे ऐसे कैसे खरीद लोगे, जहां से आपका competitor सामान खरीद रहा है, वहीं से आप खरीदोगे, तो आपके product में क्या difference हुआ, अगर आप same formula बनाके बेच रहे होता हो, तो consumer तो वहीं जाएगा, पुराने वाले पर जाएगा, अरे कुछ different अपने softring में निकालो न, health के मामले में, energy के मामले में, नींद के मामले में, कुछ भी जो भी होता हो, clear, कुछ तो नया निकालो, कुछ तो नई चीज लेकर आओ, supplier, यह तमाम factor, that these are the microeconomics, these are microeconomics, okay, इंटर में मिली हैगा, बताओंगा, explain करूँगा, वहाँ पर, वहाँ पर tax subject जो है, बड़ा मज़ा आता है पढ़ाने में, आज के time पर मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तो, अगर आप अपनी कोई नई manufacturing unit start करते हो, manufacturing unit है, शुरू करते हो, government tax के मामले में, कई तरह की subsidies, कई त करने के लिए, तो भीया, उस policies के तहत आप अपना काम शुरू करना, यह planning करनी पड़ती है, ऐसे ही नहीं कि घर के पीछे, खाली पड़ाता plot चलो, काम शुरू कर दो, कर सकते हो, लेकिन उसमें पैसा आप बहुत बचा सकते थे, अगर tax policies के हिसाब से काम शुरू करते हैं, तो यह मालूम होना चाहिए, अच्छा, अरे जो globalization की policies है, वो क्या कह रही है, हमारी country का GDP क्या कह रहा है, हमारी country की population, demographic profile, क्या, soft drink को पसंद कर रही है नहीं कर रही है, तो यह तमाम analysis, ऐसे ही आख बंद करके decision नहीं लेना है, माइक्रो मैक्रो दोनों तसली से समझना है, competitor की पढ़ाई करनी है, buyer की पढ़ाई करनी है, government की tax policies की पढ़ाई करनी है, बहुत कुछ समझना है, तब जाके एक product का final decision हो पाता है दोस्तों, आज के time पे जो बड़ी बड़ी companies है न, 200, 200, 300, 500, 1000, 1000, 1000 करोड रुपे खर्च करती ह है, सिर्फ R&D पर, research and development पर, कि हमें product को start करना चाहिए नहीं चाहिए, 1000, 1000 करोड रुपे करने के बाद भी product cancel हो जाता है, यह profitable नहीं है, तो आप समझ सकते हो, कि एक नई चीज़ को start करना इतना आसान नहीं होता, company को बहुत बड़े level पे, अच्छे level पे planning करनी पड़ती है, ह रे मेरा दोस कर रहा था तो चल मैं भी भेड़ चाल, नहीं, ऐसा करा क्या, गलत बात, हम proper analysis करके इनकी value क्या है market में, क्या job की opportunities है, किस तरह से हम एक company को dominate कर सकते हैं, किस तरह से हम उनकी policy, strategy making में, उसको बड़ा बनाने में अपना role play कर सकते हैं, यह analysis करोगे, तभी आप analysis होना बहुत जरूरी है, आपकी life में भी, अपने जीवन में भी, और obviously एक product, एक company के बारे में भी, got the point, चलो, आगे बढ़ते हैं, तो that's the meaning of business economics, not a new thing, sir, simple, अब समझ आ गया, simple समझ आ गया, economics को अपने business में डाल दो, right, that is business economics, economics में आपने समझ लिया ना, कि हम strategy making देखते हैं हम business policies, हम policies बनाते हैं अपने resources को, अच्छे तरीके से इस्तमाल करने की बात करते हैं, वही business में ले आओ, business के भी तो resources है ना, business के अपने resources है ना, उनकी capital है, machinery है, labor है, equipments है, उनका best इस्तमाल करना है, यही business economics है, so business economics is the use of economic analysis, and the formulation of business policies, to make key, keyword आगिया है ना, to make key, business decision involving, उसके बाद पढ़ना जरा, best use of an organization's scare resources, कुछ नया आया, आपने पहली slide में जो पढ़ाता कि sir, resources का, सही तरीके से इस्तमाल करना है, बिलकुल वही definition है, बस यहाँ पर business की involvement बढ़ गई है, business की policies की बात बढ़ गई है, business के resources की बात बन गई है, इसे ही business economics दोस्तों कहा जाता है, सबसे simple meaning, इसे applied economics भी कहते हैं, इसे managerial economics भी कहते हैं, इसे integrated economics भी कहते हैं, applied economics इसको इसलिए बोला जाता है, कि आप अपने उन theories को, demand, supply, business, supplier, आपके competitor, इन सब की जो theory आप पढ़ते हो, उसे आप business में apply करते हो, that is applied economics, managerial economics इसलिए बोला जाता है, यह काम basically non-professional या non-skilled लोगों का नहीं होता, business की policy बनानी है, business के decisions को हमें classify करना है, strategies बनानी है, यह हर किसी के बस का बात नहीं कि कोई भी बना लेगा, कौन, manager, top level के जो लोग होते हैं management में, वो इसको करते हैं, इसलिए इसको managerial economics बोला जाता है, and next is what, integrated economics, integrated का मतलब होता है, जब आप अलग-अलग field को एक साथ connect करके, एक CA क्या है, एक CA क्या है, एक CA है, integrated personality, जब हम CA बन जाएंगे, we have knowledge of what, taxation की knowledge होगी, हमें finance की knowledge होगी, हमें audit, आपका आने वाले समय में एक subject जुड़ेगा, उसकी knowledge होगी, हमें एक financial level की reporting, या अच्छे level की accountancy की knowledge होगी, तो ये क्या है, integrated personality, integrated skill, ठीक, उसी तरीके से, हम economics पढ़तो रहे हैं, लेकिन एक business की decision making में, हमें stats की, हमें accountancy की, हमें आपके अलग-अलग human psychology की, इन सब की भी study करनी पड़ती है, consumer का behavior क्या है, वो हमारा product खरी देंगे, नहीं खरी देंगे, that's why it is called the integrated economics as well, got the point, got the point, so that's a very simple meaning of business economics, I hope ये चीज आपको यहां पे समझाए, ठीक है, उसके बाद आगे, किस level पे काम करते हैं, subject matter क्या है, किस के साथ deal करता है, business economics, micro या macro, अरे सर ये तो पढ़ लिया, ये तो already पढ़ लिया, micro में आपने बताया था, basically, जो एक internal department होता है, kind of, एक छोटा level होता है, individual unit होती है, micro-macro का meaning हम जानते हैं, I मतलब individual, A मतलब aggregate, इस level पे जब काम करते हैं, तो business economics deal कर रही है, अपने employees के साथ, उनका behavior, ठीक है, अपने खुद के product development के बारे में, वो study कर रही है, अपने suppliers के बारे में, अपने competitors के बारे में, अपने buyers के बारे में, it means, it deals with, it means, it deals with micro factors, ये micro factors के साथ deal कर रही है, got the point, next is macro economics, सर, business खाली internal मामलों से नहीं चलेगा, ये तो बहुत बड़े level पे, बहुत सारे factors जो हैं, वो इसको effect करते हैं, जैसे, अगर मैं बात करूँ, मैंने अभी आपको एक example दिया था, government policies, government policies, government policy को fiscal policy भी कह सकते हो, जिसमें tax हो गया, subsidies हो गया, इन सब के बारे में आप discussion करते हैं, right, इसके अलावा technological world, technology, अरे technology change हो रही है, आपको भी change होना होगा, बहुत जरूरी है, अगर समय के रहते हैं, हमने अपनी technology को दोस्तो अपग्रेड नहीं करा, तो obviously हम business में पीछे रहे जाते हैं, example अगर आप देखे न सर दोस्तों, तो you are like, आपकी age इस वक्त क्या होगी अगर मैं बात करूँ, तो आप मेरा मानना ही है कि mostly आप सन 2000 के बाद के जो है, बान है, और आपने जो होस्त सम्हाला है, जमाने को लेकर वो लगबग 2010 के बाद सम्हाला होगा, है ना, बई 10 साल, मैं यह नहीं कह रहा है कि दब दिमाग आया आपको 10 साल, दिमाग आप में पहले सही था, लेकिन चीजों को समझना हमारे पास क्या हो रहा है, लोग क्या कर रहे है, इतना समय लगता है, इससे पहले तो हम अपने खेल खिलोनों में बिजी होते है, तो सबसे इंपॉर्टन चीज जो है, हमारी लाइफ में जो बहुत ज़्यादा इंफ्लोएंस करती है, वो है मोबाइल है, इसको लेकर डिसकस करेंगे, आगे चलके हैं, यह बड़ा समस्या वाली चीज है जिन्दगी में, मोबाइल, मोबाइल दोस्तों जब एक तरह से वर्तन आया, और 2003 से लेकर 2008 तक एक दम से मोबाइल का जो यूसेज है बहुत ज़्यादा बढ़ा, ठीक है, उस टाइम पर एक कमपनी, जो सिर्फ इंडिया ही नहीं, पूरे वर्ल्ड को रूल करा करती थी, तेट इस नोकिया, और आपने इसका नाम सुना होगा, यह समझ ल और वर्ल्ड मोबाइल फोन आर आफ नोकिया, कहते हैं लोगों को मोबाइल चनाला नोकिया ने सिखाया, किस तरह से मोबाइल को यूस करा जाता, वो नोकिया ने सिखाया, वेरी गुड थी, दोहजार नौदस में, 2008 के बाद, 2008 के बाद, मल्टी मीडिया फोन्स का जो फोन में आप अपना गाने चला सकते हो, ठीक है, एडिटिंग वगरा कर सकते हो, चीज़े धीरे धीरे डवलप होने लगी, उसी समय पर डवलप हुआ एक सॉफ्टवेर और उसका नाम था Android, जो हम आज अपने फोन में इस्तमाल करते हैं, Android, एक बहुत ही यूजर फ्रेंड का इस्तमाल अपने फोन बनाने में करेंगे, नोकिया ने इस चीज़ को मना कर दिया, यह हम थोड़ा, मैं केस टड़ी बता रहा हूँ, आपको मालूम होनी चाहिए, अपने अनलिसिस के लिए, नेट पे भी सर्च करना इसके बाद के नोकिया के साथ क्या हुआ, आपको और अच्छी नॉलेज मिलेगी, आपको और चीज़े पता चलेंगी, लोग, नोकिया ने मना कर दिया, नोकिया ने नो कर दिया, कि हम एंडुराइट को एकसेप्ट नहीं करेंगे, हम अपना एक खुद का ओएस बनाएंगे, और उन्होंने नाम भी दिया था उसको लूमिया, क को इतना पसंद नहीं आया, यह रूजर फ्रेंडली नहीं निकला, एंड उसी दिन से समझ लेजे, उसी साल से, नोकिया का फॉल शुरू हो गिया, सैमसंग ने ऐसी मार्किट पकड़ी, सैमसंग ऐसा राइज हुआ, कि आज वो वर्ल नमबर वन है, एपल में और सैमसंग मे बंद हो गई थी, इसको माइक्रोसॉफ ने टेक ओवर करा फिर बाद में, और जब इसकी मतलब लास्ट बोर्ड मेटिंग थी, उस टाइम पे इस कंपनी के सीओ डारेक्टर ने कहा भी था, कि वी डू आर बेस्ट, बट वी डोंट नो हाव वी गैट फेल, मतलब हमने अपन नहीं था, ठीक था, लेकिन एंडॉरड की बराबरी वो नहीं कर पाया, और जो कंपनी पिछले 20-30 सालों से पूरी दुनिया जो है, संभाल रही थी, वो सिर्फ 3-4 साल के स्पैन में गड़बड हो गई, बाहर चली गई, तो इसी लिए, इसी लिए, टेक्नोलजी, इंप्र ज़रूरी है, इंप्रोवाइजेशन बहुत जरूरी है, अपने बिजनस में, अपने काम में, अपने स्किल में, आज भी बोलते हैं, आपको कल को सी ये बन जाओगे, तो क्या पैसे की बारीश शुरू हो जाएगी, पैसे की ऐसा नहीं होने वाला, सी ये बनने के बार ठीक यह बहुत ज़रूरी चीज होती है, that's why technology improvisation is a very necessary thing, ठीक है, ठीक है हम थोड़ा अलग चले गए, but yes, case studies हमें मालूम होनी चाहिए, ऐसी बहुत सारी case studies हम समय समय रहते हैं, अपने chapters में cover करेंगे, government policy होगा, technology होगा, more important, आपकी demographic profile, आपकी country की demographic profile बहुत ज़रूरी है, इसको study करन यह दुनिया भारत से चलती है, यह दुनिया इंडिया से चलती है, आज के time पे हम क्यों कहते हैं, सबसे ज़ादा youth population इस time पे इंडिया में है, तो youth के हिसाब से products की demand create करना, gadgets या कुछ भी जाप, कुछ भी field पर चले जाएए, उसके हिसाब से market को समझना, अपने product को upgrade करना, बहुत जरूरी होता है, यह तमाम factor दोस्तों business economics में deal करते हैं, हमारा एक pair micro economics में रहना चाहिए, दूसरा pair macro economics में रहना चाहिए, business को चलाने के लिए, सर एक पाउँ अलग अलग, अरे नाव एक ही है, नाव एक ही है, ठीक है, बस यहाँ पर क्या है, कि दो department है, micro macro, उनका proper analysis मा नेक्स क्लास में हम nature की बात करेंगे, हम nature of business economics को दोस्तों discuss करेंगे, और उसके बाद एक और topic, scope of business economics, आपका operational, environmental, यह काफी हद तक micro macro से मिलता जुलता ही है, हमने दो बार ही और इसको पने example में पढ़ लिया, but yes, syllabus के साफ से इसको cover करेंगे, okay, मिलते हैं आप से, नेक्स क्ला इस फोल्स लेबस के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप required given number पर call कर सकते हैं, please take care, मिलते हैं आप से next class में. किसी भी कोर्स के हो, वो पूरे और इंडिया में बैठके हमारे कोर्से से बेनिफिट ले रहे हैं या ले चुके हैं, में जो दूसरों से अलग करते हैं, वो है हमारा डेली डाउट सेशन, हमारा जो एकेडमिक इंस्टेक्टर टीमें, आपके कॉंट्रोंस आपके ग्रोथ पे वो नजर बनाया रखता है, और आपको कॉंट्रोंस बेसिस पे मोटिवेट करना आपको स्टेडी के लिए, मेरे बच्चों, कुछ रिवीयोज पूरे और इंडिया से आया हैं, मैं चाहता हूं कि आपको सो शेयर करो? आप भी हमारे साथ अपने सपनों को पूरा करें थैंक यू थैंक यू बच्च्छ